खुशामदीद दोस्तों, राम राम सलाम। आज की हमारी वीडियो का मौजू है Chaudhary Surajmal. ये Chaudhary Surajmal जो नहीं खांडा गांव के रहने वाले थे और हरियाणा सरकार के पंजाब गवर्नमेंट के अंदर वो मंत्री रहे थे और वो जो नहीं बिफोर पार्टीशन जो नहीं यूनियनिस्ट पार्टी के एक बहुत बड़े नेता थे, हमारे डिस्ट्रिक्ट हिसार के सबसे बड़े नेता थे वे। और चौधरी छोटू राम जो नहीं उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। वो उन्नीस सौ सैंतीस के अंदर यूनियनिस्ट पार्टी से एमएलए बन गए थे और फिर उन्नीस सौ छियालीस के अंदर दोबारा एमएलए बने। आज हम उन्हीं Chaudhary Surajmal का इस वीडियो में जिक्र करेंगे। Chaudhary Surajmal जो नहीं वो खांडा गांव के रहने वाले थे। पहले मैं खांडा गांव के बारे में बता दूं, इसे आज भी मंत्रियों का गांव कहते हैं और ये रॉयल गांवों का, रॉयल लोगों का एक रॉयल गांव है। आज भी खांडा शाही के नाम से प्रसिद्ध है। खांडा शाही मतलब रॉयल राजसी जहाँ, और बड़ा ही सुंदर और परोसपर्श गांव है, साफ़ सुथरा एजुकेटेड गांव है। और यहाँ के एजुकेशन जो मेन हब उस ज़माने में आज़ादी से पहले भी उन्नीस सौ एक के अंदर इसके अंदर कन्या राजकीय कन्या पाठशाला खुल गई थी। यहाँ के लोग बताते हैं कि अठारह सौ पचासी के अंदर भी यहाँ लड़कियों का सरकारी स्कूल था और उन्नीस सौ सोलह के अंदर सेठ साधु राम जी की कोठी के अंदर जो कि गांव खांडा में थी कन्या पाठशाला शुरू हो गई थी। इसी खांडा गांव के अंदर जो नी Chaudhary Surajmal का जन्म सन उन्नीस सौ तेरह के अंदर चौधरी आदराम सिंधु के घर में हुआ था। वो जाति से जाट थे इसके पिताजी और पेशे से किसान थे। इस गांव के अंदर बहुत से वीआईपी हुए हैं। जैसे खांडा गांव का गांव खांडा क्यों पड़ा, कहते हैं खांडा गांव का संबंध जो नी भगवान परशुराम से है। भगवान परशुराम जो नी क्षत्रियों को लड़ाई में हराने के बाद उन्होंने अपना जो हथियार था खांडा, वो यहाँ के तालाब के अंदर धोया था। कुछ लोग कहते हैं यहाँ पर उन्होंने फेंका था और जहाँ पर वो खांडा उन्होंने छुपाया था या डाला था उसी जगह के ऊपर आज खांडा गांव बसा हुआ है। और खांडा गांव के अंदर चौधरी भगवान परशुराम का मंदिर, बड़ा भव्य मंदिर भी है। इस गांव के अंदर बहुत से बड़े बड़े वीआईपी हुए हैं। सबसे पहले मैं जैलदार चौधरी राजमल का जिक्र करूंगा। वो उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले जो नहीं बहुत बड़े इस इलाके के चौधरी थे, सोशल वर्कर थे, आर्य समाजी थे। उन्होंने उस ज़माने में भी आर्य समाज मंदिर था खांडा के अंदर और आज भी आर्य समाज मंदिर है, आर्य हवन कुंड है, आर्य कन्या पाठशाला है। वो जो है नहीं सेठ साजूराम के बहुत अच्छे मित्र थे, बल्कि मैं ये कहूँ कि चौधरी सेठ साजूराम को जागीरदार या लैंडलॉर्ड बनाने वाले जैलदार Chaudhary Rajmal थे, क्योंकि उनका गोत सिंधु था और गांव जोनी शेखपुरा के अंदर सिंधु गोत के जाट रहते, उनका भाईचारा था। 1901 के लैंड एलाइनेशन एक्ट के तहत कोई भी लैंडलेस आदमी जिसको ज़मीन ना हो वो ज़मीन नहीं खरीद सकता था। और सेठ साजूराम का गांव जो था नहीं वो स्किनर स्टेट में था, अलखपुरा स्किनर एक स्टेट थी, उनका गांव ठेके का गांव था। अलेक्जेंडर का बेटे का नाम था, सिकंदर के बेटे का नाम था अलेक्जेंडर, और अलेक्जेंडर के नाम पर ही गांव अलेक्जेंडरपुरा बसा था, जो आगे चलकर अलेक्जेंडरपुरा से अलखपुरा बन गया। तो चौधरी राजमल ने अपने भाइयों को कहकर शेखपुरा गांव के अंदर ढाई एकड़ ज़मीन जो नहीं सेठ साजूराम के नाम करवाई थी। और फिर साजूराम जी ने एक मुसलमान की ज़मीन थी उससे वन थर्ड जो नहीं शेखपुरा गांव की ज़मीन खरीद ली। उसमें चौधरी साजूराम की कोठी आज भी है जो मैंने देखी है। फिर मोठ गांव की खरीदी। इस प्रकार कागसर और जामनी गांव जो खांडा के पास पड़ते हैं उनकी ज़मीन भी चौधरी राजमल ने जो नहीं सेठ साजूराम जी को दिलवाई। फिर अलीपुरा और शेखपुरा, इस प्रकार से सेठ साजूराम एक लैंडलॉर्ड और जागीरदार बन गए। जब जैलदार साहब जो कलकत्ता जाया करते थे, वहाँ के लोग उनकी रॉयल पर्सनालिटी को देखकर, वो बड़े लंबे सुथरे गोरे रंग के और स्लिम बॉडी के आदमी थे, वो उनको एक किसान नहीं, जैलदार नहीं, बल्कि ये कहा करते महाराज आया हुआ है और इनकी स्टेट का नाम Khanda is a state not a village. तो इतने रॉयल थे जैलदार साहब, और समाज सेवा करते हुए ही जो नहीं उन्होंने अपनी शहीदी दे दी। वो बहुत बड़े आर्य समाजी आदमी थे। कभी मौका मिला तो मैं जैलदार साहब पर भी एक वीडियो बनाऊंगा। फिर आते हैं Chaudhary Surajmal, जो वो भी इसी खांडा गांव के थे, जो उन्नीस सौ सैंतीस में एमएलए बन गए थे और चौधरी छोटू राम के फॉलोअर थे। चौधरी स्वरूप सिंह भी जो नहीं पंजाब विधानसभा में भी डिप्टी स्पीकर रहे और हरियाणा असेंबली के जो नहीं विधानसभा के स्पीकर भी रहे, मंत्री भी रहे, वो भी खांडा गांव के थे। Chaudhary Surajmal के पुत्र जसवंत सिंह वो भी एमएलए रहे, मंत्री रहे, वो भी इसी खांडा गांव के हैं। कैप्टन अभिमन्यु जी जो कि दो उन्नीस सौ चौदह से दो हज़ार चौदह से दो हज़ार उन्नीस तक हरियाणा सरकार में वित्त मंत्री थे, वो भी इसी खांडा गांव के हैं। और दानवीर जोनी मित्रसेन आर्य जी जो कि कैप्टन साहब के पिताजी हैं, वो भी इसी गांव के हैं। तो इस प्रकार से ये एक आर्य समाजी और बड़ा प्रोग्रेसिव गांव है और यहाँ के लोग जो नहीं वो बड़ी बड़ी बड़े एजुकेटेड हैं और बड़ी अच्छी अच्छी नौकरियों के ऊपर हैं। इसी गांव के अंदर जो नहीं Chaudhary Surajmal का जो नहीं वो जन्म हुआ था। उन्होंने प्राइमरी की शिक्षा गांव से प्राप्त की। फिर वो गवर्नमेंट कॉलेज जोनी ईसा गवर्नमेंट हाई स्कूल हिसार के अंदर पढ़ने के लिए चले गए। वहाँ से गवर्नमेंट हाई स्कूल रोहतक में गए और जाट हाई स्कूल रोहतक में भी उन्होंने शिक्षा ली। उसके बाद सन 1916 के अंदर वो लाहौर डीएवी कॉलेज के अंदर उन्होंने एडमिशन ले लिया और वहाँ से सन 1920 के अंदर उन्होंने बीए की। लाहौर से ही उन्होंने जो नी लॉ कॉलेज लाहौर से 1924 के अंदर वकालत की डिग्री ली और 1924 के अंदर वो आकर हिसार के अंदर प्रैक्टिस करने लग गई। हिसार बार एसोसिएशन के वो सात साल तक जो नी अनअपोज्ड प्रेसिडेंट रहे और जो है नी उन्नीस सौ अट्ठाईस के अंदर जो है नी वो उस वक्त डिस्ट्रिक्ट बोर्ड होता था, डिस्ट्रिक्ट बोर्ड के सीनियर वाइस चेयरमैन बने। उन्हें अपनी जाति से और अपने लोगों से इतना लगाव था। उन्होंने कहा कि रोहतक के अंदर जो नी जाट हाई स्कूल उन्नीस सौ तेरह के अंदर खुल गया था। उन्होंने कहा कि रोहतक की तजर तर्ज के ऊपर हमारे हिसार में भी जाट हाई स्कूल आना चाहिए और उनके प्रयासों से और चौधरी लाजपत राय सिसाई के प्रयासों से और दूसरे अन्य चौधरियों के प्रयासों से एक अप्रैल 1925 को जो नी हिसार के अंदर जाट हाई स्कूल शुरू हो गया, जबकि जो नी उसकी बिल्डिंग का उद्घाटन भी 16 जुलाई 1926 को हुआ। ये किराए की बिल्डिंग के अंदर शुरू किया गया था। Chaudhary Surajmal ने घूम घूम करके वो कलकत्ता तक चंदा लेने के लिए गए और पचास हज़ार रुपये लोगों से चंदा इकट्ठा किया। सेठ साजू राम ने भी तीन लाख रुपए इसके लिए दिए। वो जो है नी जाट स्कूल की जो मैनेजमेंट कमेटी बनी उसके प्रथम प्रेसिडेंट तो चौधरी लाजपत राय सिसाई थे और उसके सेक्रेटरी जो नी Chaudhary Surajmal बने। उन्नीस सौ सड़सठ के अंदर C R R M college Hisar बन गया और उन्नीस सौ अड़सठ में एजुकेशन कॉलेज बन गया। उसी जाट स्कूल के कैंपस के अंदर Chaudhary Surajmal जी आठ साल तक इन जाट एजुकेशन संस्थाओं के प्रेसिडेंट रहे। चौधरी साहब ने उन्नीस सौ सैंतीस के अंदर पहली बार एमएलए का चुनाव जीता तो वह एग्रीकल्चर पार्लियामेंट्री एग्रीकल्चर सेक्रेटरी बने और किसानों के लिए बहुत काम किया। फिर उन्नीस सौ छियालीस के अंदर वो दोबारा जो है नहीं उन्होंने चुनाव लड़ा, वो हांसी से जीते थे। उन्नीस सौ सैंतीस के अंदर उन्होंने चौधरी लाजपत राय सिसाई को रहा था। उन्नीस सौ छियालीस में फिर जो नहीं वो हांसी से ही एमएलए बने थे और उस समय यूनियनिस्ट पार्टी के हरियाणा के आज के हरियाणा क्षेत्र से केवल तीन एमएलए जीते थे, जिनमें एक Chaudhary Surajmal थे, दूसरे राव मोहर सिंह थे जो अहीरवाल से थे और तीसरे चौधरी प्रेम सिंह से थे जो प्रेम सिंह थे।
जो कि एससी वर्ग थे से थे, रिजर्व सीट से थे। इस प्रकार वो जो नी हिसार डिस्ट्रिक्ट के यूनियनिस्ट पार्टी के एक पिलर थे। उन्नीस सौ बावन में उन्होंने फिर चुनाव लड़ा, लेकिन उन्नीस सौ बावन का चुनाव हार गए। उन्नीस सौ छप्पन के अंदर उन्होंने चौधरी श्रीचंद के साथ मिलकर, जो कि चौधरी छोटूराम के भतीजे थे, कांग्रेस ज्वाइन कर ली। उन्नीस सौ सत्तावन के उन्होंने चुनाव लड़ा और टोहाना से, और वो चुनाव जीते और जो नी प्रताप सिंह कैरों के मंत्रिमंडल के अंदर health minister, B and R और पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर बने। उन्होंने अपने मंत्री काल के दौरान इस इलाके के अंदर बहुत सी सड़कें निकलवाई, बहुत से अस्पताल खुलवाए। इस इलाके आज भी जो नी उनके नाम से Chaudhary Surajmal सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र जो नी खांडा के अंदर है। और उन्होंने लोग मजाक में क्या करते थे, उनकी पत्नी का नाम भूला देवी था। उनकी बचपन में ही उन्नीस सौ तेरह के अंदर शादी हो गई थी। उकलाना से लितानी तक उन्होंने एक सड़क निकलवाई थी जिसको लोग मजाक में भूला भूला देवी रोड कहा करते थे, क्योंकि उनकी पत्नी जो नहीं वो लितानी गांव की रहने वाली थी। उनके पांच बेटे और चार बेटियां हुई। बेटों के नाम जो है नी बलवंत सिंह, जगवंत सिंह, जसवंत सिंह, भगवंत सिंह और कुलवंत सिंह हैं। और बेटियां जो है नी चार बेटियां लीला, शकुंतला, सरला और राजबाला हैं। शकुंतला के पुत्र मेजर नरपिंदर सिंह जो नी दो हज़ार पाँच के अंदर दादरी से जो नी वो कांग्रेस की टिकट पर एमएलए भी बने थे। और जो नी चौधरी साहब ने जो नी उन्नीस सौ चौबीस के अंदर वकालत करने के बाद वो हिसार के अंदर ही वकालत करते रहे। और जो नी वो चौधरी रामजी लाल हुड्डा के बड़े नज़दीक थे। उन्होंने भिवानी अनाथालय का उनको ऑफिस बियरर भी बनाया था। और जो नी वो जो नी चौधरी साहब जो नी उनका नाम महाराजा सूरजमल के नाम के ऊपर रखा गया था। और महाराजा सूरजमल का राज्य भरतपुर का था, वो भरतपुर राज्य के प्रधानमंत्री भी रहे। उसमें भरतपुर का राजा महाराजा ब्रजेंद्र सिंह था। उन्होंने महाराजा महाराजा ब्रजेंद्र सिंह को जो नी अपने स्टेट का विलय हिंदुस्तान के अंदर करने के लिए मनाया। उन्नीस सौ तिरपन की वो बड़े बहादुर थे, उनमें सभी जाटों वाले गुण थे। उन्नीस सौ तिरपन की एक घटना है, हिसार कोर्ट के अंदर एक जो नी डिप्रेस्ड सिपाही ने, पुलिस के आदमी ने एक वकील का तलवार से कत्ल कर दिया और पांच वकीलों को घायल कर दिया। लेकिन Chaudhary Surajmal ने झपट्टा मारकर उसकी तलवार को पकड़ लिया। इससे वो जख्मी भी हो गए, लेकिन वो सिपाही तलवार को छोड़कर ही भाग गया। वो ऐसे बहादुर थे। एच ए यू हिसार और पी जी आई रोहतक के बनवाने में भी चौधरी साहब का बहुत बड़ा योगदान है। उन्नीस सौ पैंतालीस छियालीस में वो ऑल इंडिया कॉटन कमेटी के सदस्य भी थे और किसानों को भाव दिलवाने के लिए बड़ा काम किया।
चार नवंबर 1924 को वो अनाथालय भिवानी के ऑफिसर बियरर भी बन गए थे। वो जो नहीं दलित वर्ग के भी बड़े हितैषी थे। राम सिंह खांडा और रामचंद्र माड़िया जो सिसाई गांव के थे, बाद वो हरियाणा में एचपीएससी के हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन के मेंबर भी रहे हैं। उनकी पढ़ाई में भी उनको योगदान दिया था। वो अपने इलाके में और सारे हरियाणा में सोशल वर्क के काम भी करते थे। पाली गांव की घटना है, वहाँ के एड़ी जाति के कुछ लोगों ने इस्लाम को कबूल कर लिया, कबूल करने के लिए तैयार हो गए थे, लेकिन Chaudhary Surajmal वहाँ गए, उनके साथ बैठकर खाना खाया और उनको मनाया। और वो ऐसे थे चौधरी साहब, और उन्होंने वो अपने इलाके का बहुत ज़्यादा ध्यान रखते थे। अनेक लोगों को उन्होंने रोज़गार दिलवाया, अनेक स्कूल, नहरें और अस्पताल खुलवाए। सेठ साजू राम की कोठी जो 1916 में खांडा गांव में थी, उसमें जो 1916 से कन्या पाठशाला चल रही है। यह हमारा खांडा गांव जो है वो जींद और भिवानी रोड पर पड़ता है। जींद से 18 किलोमीटर, हिसार से 55 किलोमीटर और हांसी से 30 किलोमीटर है। Chaudhary Surajmal जो इस समाज की सेवा करते हुए ही 25 जनवरी 1983 को हिसार के अंदर इस फानी दुनिया से रुखसत कर गए। वो उन्होंने अपने समाज के लिए और सारे समाज के लिए बहुत ज़्यादा सोशल वर्क किया, काम किया और इस इलाके की तरक्की के अंदर उनका बहुत बड़ा योगदान है। हम उनको, मैंने Chaudhary Surajmal जी को अपनी आँखों से देखा हुआ है। उनकी बड़ी चार्मिंग पर्सनैलिटी थी, बड़े लंबे हट्टे कट्टे जवान थे और जो नहीं बड़ी चार्मिंग और अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी थी। और बड़े वो अपने किसानों, अपने वर्करों से जब भी मिलते थे तो हमेशा यही कहते थे, अपने बच्चों को पढ़ाओ, केवल जो नहीं एजुकेशन ही ऐसी पारस पत्थरी है जो आदमी को सोना बना देती है और केवल एजुकेशन से ही कोई परिवार, कोई जाति या कोई समाज तरक्की कर सकता है। वो इतने एजुकेशन के हक में थे। भाइयों, जय हरियाणा, जय हरियाणवी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ शेयर और सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।